देश की सबसे पुरानी पार्टी कॉंग्रेस 19 जुलाई से शुरू हो रहे मांसुन सत्र से पहले अपना संसदिय दल का नेता बदल रही है सूत्रों की माने तो अधीरंजन चौदरी को उनके पत से हटाया जा सकता है चौदरी को उनके पत से हटाने के पीछे कई सारे वज़य भी है जैसे विपक्षी पार्टियों के साथ तालमिल का अभाव सदन में प्रभाव शाली नेत्रत्व नहीं दे पाना और धारा 370 पर दिये गए उनके बयान से तो पूरी पार्टि की साखी दाव पर लग गई थी इसके लिए सोन्या गांधी ने बुद्वार को पार्लियामेंटरी स्ट्राटजी ग्रूप की बैठक बुलाई है सूत्रों की माने तो अब पार्टी असंतुष्ट नेताओं के समू यानी जी 23 के किसी नेता को या पद दे सकती है लोगसभा में कॉंग्रेस के नए नेता के लिए श्यशी थरूर और मनीश दिवारी का नाम सबसे आगे चल रहा है माना जा रहा है कि पार्टी जी 23 नेताओं में से किसी को या पद देना चाहती है संसद्य दल के नेता बनने की दौड में गौरव गोगोई, रवनीत सेंग बिट्टू और उत्तम कुमारेड़ी का नाम भी चर्चा में है कहा तो यह भी जा रहा है कि पार्टी अध्यक्ष सोनिया गांधी और रास्ट्रिय महासचीव प्रियंका गांधी वर्डरा ने लोगसभा के सदन नेता के पद के लिए राहूल गांधी से बात की है लेकिन अब बड़ा सवाल यह है कि राहूल गांधी उसके लिए राजी होते हैं या नहीं लोकसभा में संसर्य दल के नेता के साथ ही पार्टी का लोकसभा में चीप विप भी बदला जा सकता है सूत्रों की माने तो पार्टी दोनों ही पदों के लिए नए नामों का एलान लोकसभा अध्यक्ष द्वारा बुलाई गई ओल पार्टी मीटिंग से पहले ही कर देगी संसत के मानसुन सत्र के लिए कॉंग्रिस पार्टी अपनी कमर कश चुकी है वही सरकार को विभिन मुद्दों पर घेरने की रणनीती भी उसने बनाई है उसी के तहट पार्टी अब इन दोनों ही जिम्मेदार पदों पर अपने विश्वस्निय सिपह सालारों की नियुक्ती करके अन्य विपक्षी पार्टीों का सहयोग प्राप्त करना चाहती है इसलिए पार्टी मानसुन सत्र से पहले इतने बड़े बदलाव की तयारी कर रही है